So hey guys what's up, it's your NSD back again with another video. तो गाइस इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि आप अपने minecraft पे shaders कैसे अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बंदों ने लाइव स्ट्रीम और कमेंट्स में बोला था कि भाई shaders कैसे लगाते हैं बता दो प्लीज़। तो इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ। सो अगर आपको लगाने हैं तो वीडियो लास्ट तक देखना। तो गाइस शेडर एक चीज़ होती है जिससे आपकी minecraft को नॉर्मल लुक से एक अच्छी डिफरेंट लुक देती है, जो हाई ग्राफिक्स के जैसी होती है, हाई ग्राफिक लुक देती है। तो इसको अप्लाई करना बहुत सिंपल है। आ, मेरे पूरे स्टेप्स फॉलो करो और आप लोगों को पता चल जाएगा कि shaders कैसे लगाते हैं। सो, सबसे पहले आप अपने ऑप्शंस में जाओ, वीडियो सेटिंग्स में जाओ, shaders में जाओ, ठीक है। अभी मेरे यहाँ पे तो बहुत सारे दिखा रहे हैं, पर आपके वहाँ पे इंटरनल और ऑफ दिखाएगा। तो आप लोगों को करना क्या है कि shaders फोल्डर में जाना है, ठीक है, shaders फोल्डर में जाना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे पांच shaders. तो इन पांच shaders की फाइल्स मैंने अपने Discord पे डाल दी। अगर किसी को लेना है Discord से तो वो लोग मेरा Discord सर्वर ज्वाइन करके वो यहाँ से नीचे आओगे तो यहाँ पे दिखेगा Minecraft topic, Minecraft shader files यहाँ पे लिखा होगा। इसमें से पूरे download करके आप लोग यूज़ कर सकते हो। मैं यूज़ कैसे करना है वो बता रहा हूँ। पहले आपका तो ऑफ पे रहेगा, ऑफ पे कैसा दिखता है मैं बता रहा हूँ। ऑफ पे कुछ ऐसा दिख ऐसा दिखता है minecraft. और सबसे पहले आप लोगों के shaders ऑफ रहेंगे क्योंकि आप लोगों ने minecraft shaders download नहीं किए है। मेरे Discord से जाके download करने हैं आप लोगों को, और वो फाइल्स को आप लोगों ने यहाँ पे डालना है shaders में। तो डालने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रीन पे आ जाएंगे और आप लोगों को जो शेडर पसंद आए आप लोग वो यूज़ कर सकते हो। ये देखो मेरे यहाँ पे तो पांच shaders है, दिखाता हूँ। ये देखो ये एक शेडर है और दिखने में भी बहुत अच्छा दिखता है क्योंकि यहाँ पे पानी का कलर एकदम ट्रांसपेरेंट दिख रहा है। और तो आज की वीडियो इतनी थी, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लो। एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट स्ट्रीम या वीडियो पे। Till then bye guys.